नमस्कार, सन्मार्ग लाइव में आपका स्वागत है। सुबह की सुर्खियों के साथ मैं हूं कीर्ति तिवारी और मैं आपको बताऊंगी कि झारखंड के कुछ प्रतिष्ठित अखबारों ने किन किन खबरों को प्रमुखता से उठाया है। सबसे पहले हम बात करेंगे सन्मार्ग दैनिक अखबार की। तो सन्मार्ग दैनिक अखबार में कई महत्वपूर्ण खबरें जो है वो फ्रंट पेज पर छपी हैं, जिनमें सबसे पहली खबर है, एक ने बुरके की वजह से गोल्ड मेडल ठुकराया, दूसरी ने नहीं की बुरके की परवाह और लिया पदक। ये दो तस्वीरें हैं अलग अलग। एक ने बुरके की वजह से गोल्ड मेडल को ठुकरा दिया और दूसरी ने बुरके की परवाह न करते हुए उस पदक को अपना लिया। शिक्षा की दुनिया के ये दो रंग हैं जो दिखाने की कोशिश की गई है सन्मार्ग दैनिक अखबार में। मारवाड़ी कॉलेज में दीक्षांत समारोह था, मैं आपको बता दूं, मारवाड़ी कॉलेज की तीसरे ग्रेजुएशन सेरेमनी में जो है वो डिग्रियां और उपाधियां जो हैं वो वितरित की गई। राज्यपाल द्रौपदी मुर्मू ने लोगों को गोल्ड मेडल, छात्रों को और छात्राओं को गोल्ड मेडल दिया, जिनमें एक ने बुरके की वजह से गोल्ड मेडल नहीं लिया, वहीं दूसरी ने जो है वो बुरके की परवाह न करते हुए गोल्ड मेडल को अपना लिया। 2011 से 2014 और 2012 से 2015 के जितने भी सफल विद्यार्थियों को उपाधि सौंपी गई है। रविवार को आयोजित इस कार्यक्रम में अलग अलग रंग देखे गए। पाकुड़ से आई छात्रा निशात फातिमा ने अपने बुरके की वजह से गोल्ड मेडल लेने से इनकार कर दिया। वहीं जमशेदपुर से पहुंची छात्रा अजीजा अनवरी ने अपनी चार माह की बच्ची के साथ मंच पर आकर गोल्ड मेडल को अपना लिया, उसे ग्रहण किया। तो कहीं ना कहीं दो अलग अलग तस्वीरें दिखाने की कोशिश की गई है, दो अलग अलग तस्वीरों के माध्यम से कि शिक्षा जो है, शिक्षा अपने आप में बेहद महत्वपूर्ण है। गोल्ड मेडल तो मिला लेकिन बुरके की वजह से उसे वो अपना ना सकी। वहीं एक तरफ बुरके की परवाह न करते हुए अजीज़ा अनवरी ने अपनी बच्ची को साथ लेकर वो स्टेज पर गई, मंच पर गई और राज्यपाल द्रौपदी मुर्मू से गोल्ड मेडल लिया और अपने चेहरे उनके चेहरे पर उस वक्त जो जीत की खुशी थी वो साफ देखी जा सकती थी। वहीं जेएमएम और बीजेपी की नोटिस पॉलिटिक्स, जेएमएम और बीजेपी की नोटिस पॉलिटिक्स, विधानसभा चुनाव का समय जैसे जैसे नज़दीक आता जा रहा है, झारखंड में पक्ष विपक्ष के लोग रेस होते जा रहे हैं। अपने को पाक साफ बताने के लिए जो है आरोप प्रत्यारोप का दौर जो है वो लगातार जारी है। हेमंत सोरेन ने सीएम को जो है वो मुख्यमंत्री रघुवर दास को लीगल नोटिस भेजा है। वहीं इस पूरे मामले पर मुख्यमंत्री रघुवर दास ने कहा है कि हेमंत सोरेन को वो बहुत जल्द बेनकाब कर देंगे। 500 करोड़ की जमीन खरीदने का आरोप मुख्यमंत्री जो है वो लगा रहे हैं। झामुमो नेता हेमंत सोरेन ने रविवार को मीडिया से कहा है कि 500 करोड़ की जमीन खरीदने का अनाप शनाप आरोप लगा रहे हैं। यह जमीन राज्य, देश व विदेश में खरीदने की पता नहीं किया, उलूल जुलूल बात मीडिया में बोल रहे हैं, ये कहा है हेमंत सोरेन ने रघुवर दास पर आरोप लगाते हुए। वहीं रघुवर दास ने स्पष्ट किया है कि हेमंत ने जमीन घोटालों में कीर्तिमान स्थापित किया है और बहुत जल्द बीजेपी जो है वो जेएमएम का पर्दा फाश कर देगी।
वहीं उस ठीक उसके नीचे आएंगे, 18 से 3 से जीती team Kunal Ajmani. Jharkhand chamber of commerce के चुनाव में कुणाल आजमानी की टीम ने जो है वो जीत हासिल कर ली है। वहीं किशोर मंत्री की टीम के सिर्फ 3 सदस्य ही जीत हासिल कर पाए। तो 18 सदस्यों की टीम के साथ कुणाल आजमानी जो है वो झारखंड चैम्बर ऑफ कॉमर्स के नए अध्यक्ष नियुक्त कर लिए गए हैं। अब देखना होगा कि वो, अ, व्यवसायियों के लिए कितना काम कर पाते हैं। वहीं दूसरे पन्ने का रुख करेंगे। दूसरे पन्ने पर कार्यकर्ता मीडिया के जरिए लोगों तक सरकार की योजनाओं की जानकारी पहुंचाए। प्रदेश भाजपा की मीडिया कार्यशाला, अ, कल रखी गई थी, जिसमें संगठन, राष्ट्रीय संगठन महामंत्री ने कहा है कि कार्यकर्ता जो है वो मीडिया के जरिए लोगों तक सरकार की योजनाओं की जानकारी पहुंचाएं। इस मीडिया कार्यशाला में सोशल मीडिया की उपयोगिता बताई गई कि सोशल मीडिया जो है वो कितना वर्क करता है, कितना उपयोगी है आम जन तक योजनाओं को बताने में। घर घर तक सोशल मीडिया का जाल फैला हुआ है। सोशल मीडिया को विधानसभा चुनाव में जो है वो आजमाने की कोशिश की जा रही है। इस कार्यशाला के जरिए कार्यकर्ताओं को बताने की, अ, कोशिश की है मुख्यमंत्री रघुवर दास ने कि सोशल मीडिया का इस्तेमाल करके आप घर घर तक और जन जन तक लोगों को मुख्यमंत्री की और प्रधानमंत्री की योजनाएं जो हैं वो बता सकते हैं। तो धारा 370 हटने से सबसे अधिक नुकसान अलगाववाद व परिवारवाद को, संबित पात्रा ने ये कहा है। संबित पात्रा भी मीडिया कार्यशाला में आए थे शामिल होने के लिए। उन्होंने कहा है कि कार्यशाला में पार्टी के राष्ट्रीय प्रवक्ता संबित पात्रा जो पहुंचे तो उन्होंने जम्मू कश्मीर, अ, का मसला उठाया और जम्मू कश्मीर से धारा 370 हटने से सबसे अधिक नुकसान अलगाववाद और परिवारवाद को हुआ है, ये कहा है संबित पात्रा ने। वहीं ठीक उसके नीचे जे जदयू ने चुनाव चिन्ह ट्रैक्टर के साथ निकाला जुलूस। जदयू को जो है वो चुनाव चिन्ह आवंटित, अ, कर दिया गया है। ट्रैक्टर, ट्रैक्टर मिला है और ट्रैक्टर के साथ जो है वो जुलूस निकाला जदयू ने। प्रदेश जदयू की ओर से रविवार को चलता हुआ ट्रैक्टर के साथ जुलूस जो है वो हरमू रोड से कचहरी चौक से अल्बर्ट एक्का चौक से पार्टी कार्यालय पहुंचा। अल्बर्ट एक्का चौक पर सभा को संबोधित करते हुए पार्टी के प्रदेश मुख्यालय प्रभारी संजय सहाय ने कहा कि जदयू ने चुनाव आयोग से ट्रैक्टर छाप चुनाव चिन्ह देने का आग्रह किया था, जिसे चुनाव आयोग ने जो है वो मान लिया। आपको बताएं कि, अ, जदयू का चुनाव चिन्ह जो है वो जेएमएम के कहने पर रद्द कर दिया गया था। तीर था जदयू का चुनाव चिन्ह जिसे रद्द कर दिया गया था। उसके बाद नया चुनाव चिन्ह चुनाव आयोग ने, अ, जदयू को आवंटित, आवंटित किया है, जो है ट्रैक्टर। वहीं तीसरे, अ, पन्ने का रुख करेंगे। तीसरे पन्ने पर कुणाल आजमानी की टीम ने मारी बाजी, तस्वीरों के साथ जो है वो कुणाल आजमानी की टीम दल अलग अलग हैं तो क्या हुआ, हम मेंबर भी तो हैं ना, किशोर मंत्री ने कहा है। किशोर मंत्री की तरफ से तीन सदस्यों ने जीत हासिल की है। किशोर मंत्री आदित्य मल्होत्रा, इन लोगों ने जीत हासिल की है। वहीं कुणाल आजमानी की तरफ से 18 सदस्यों ने जो है वो जीत हासिल की है। तो 18 सदस्यों के साथ Kunal Ajmani Jharkhand chamber of commerce के नए अध्यक्ष जो हैं वो नियुक्त कर दिए गए हैं। Federation of Jharkhand chamber of commerce and industries के चुनाव जो है वो ऑफलाइन हुए थे कल, जिसमें कुणाल आजमानी की टीम को जो है वो जीत हासिल हुई। वहीं सखी मंडल की महिलाओं को भी दीपावली मेले में दे अवसर, ये कहा है मुख्यमंत्री रघुबर दास ने। मुख्यमंत्री से मिली जेसोवा की सदस्य दिवाली मेले की दी जानकारी। तो मुख्यमंत्री रघुबर दास ने यह कहा है कि जेसोवा अपने अस्तित्व में आने के साथ ही सामाजिक कार्य में बढ़ चढ़ कर जो है वो रुचि ले रहा है। आपके कार्यों से समाज के कमजोर तबके के लोगों को लाभ मिल रहा है, यह कहीं ना कहीं एक सराहनीय पहल है। इसलिए सखी मंडल की महिलाओं को भी दिवाली मेले में जो है वो अवसर दे, अवसर प्रदान करे, ये कहा है मुख्यमंत्री रघुबर दास ने। तो ये थी सन्मार्ग दैनिक की बात। दैनिक भास्कर की अगर मैं बात करूं तो दैनिक भास्कर में भी बुरके में नहीं दिया गोल्ड मेडल, यूनिफॉर्म पहनने को कहा तो डिग्री लिए बगैर ही लौट गई छात्रा। ये कहीं ना कहीं बहुत बड़ी बात है जो बहुत कुछ उजागर कर रहा है कि आज के इस परिवेश में जहां लोगों को विकास के साथ जोड़ा जा रहा है, वहां पर बुरके की वजह से जो है वो एक छात्रा डिग्री लेने से वंचित रह जा रही है। तो बुरके में नहीं लिया गोल्ड मेडल, यूनिफॉर्म पहनने की जब बात की गई तो उन्होंने डिग्री लेने से मना कर दिया और बिना डिग्री लिए ही वापस लौट गई। रांची विश्वविद्यालय के दीक्षांत मंडप में जो है वो मारवाड़ी कॉलेज का ग्रेजुएशन सेरेमनी चल रहा था। राज्यपाल द्रौपदी मुर्मू टॉप ग्रेजुएट को सम्मानित करने मंच पर पहुंची। सबसे पहले overall best graduate Nishat Fatima. सबसे अजीब बात है कि वो ओवरऑल बेस्ट ग्रेजुएट भी रही निशत फातिमा, उनका नाम पुकारा गया, लेकिन बुरके की वजह से निशत फातिमा ने गोल्ड मेडल लेने से इनकार कर दिया। तो ये खबर छपी है, लगभग ये खबर सभी अखबारों में छपी है क्योंकि अपने आप में ये एक बहुत ही बड़ी खबर है और कुछ कई तरह के मैसेज भी दे रही है। और दैनिक भास्कर में ने भी इस खबर को पहले पन्ने पर ही छापा है, सन्मार्ग दैनिक ने भी इस खबर को पहले पन्ने पर ही छापा है। तो बुरके की वजह से गोल्ड मेडल नहीं ले पाए निशत फातिमा। वहीं किशोर मंत्री और कुणाल आजमानी में कुणाल आजमानी की टीम जो है वो जीत हासिल की है। कुणाल आजमानी की टीम ने 18 सदस्यों के साथ और झारखंड चैम्बर ऑफ कॉमर्स पे अब कुणाल आजमानी की टीम का जो है वो कब्जा है। वहीं किशोर मंत्री ने कहा है कि मेरे साथ जो है वो नए नामदार नहीं थे, शायद इस वजह से उन्हें हार का सामना करना पड़ा। तो एकमात्र महिला वहां की जो है वो पूजा ढाढा जीती हैं। एक हज़ार चार सौ पिचासी वोट जो है वो पूजा ढाढा को मिले हैं।
कुणाल आजमानी बोले, व्यापारियों से किया वादा जो है वो जीत के बाद वो पूरा करेंगे। वहीं किशोर मंत्री ने कहा कि हार स्वीकार, हम मिलकर काम करेंगे। हार को स्वीकार करता हूं लेकिन हम मिलकर काम करेंगे, ये कहा है किशोर मंत्री ने। तो पहले पन्ने की खबर दैनिक भास्कर में। दूसरे पन्ने का रुख करेंगे और देखेंगे दूसरे पन्ने पर क्या है। दूसरे पन्ने की अगर मैं बात करूं तो धरती आबा ने जहां आखिरी सांस ली उस पुरानी जेल को मिली नई सूरत। भास्कर की अपनी एक स्टोरी है। धरती आबा ने जहां आखिरी सांस ली उस पुरानी जेल को मिली नई सूरत। भास्कर में पहली बार पुराने जेल की जो सूरत बदली गई है उसके बारे में पूरी जानकारी दी गई है। 35 फुट ऊंची होगी भगवान बिरसा मुंडा की प्रतिमा, 25 फुट की प्रतिमा और 10 फुट का बेस होगा। 8 आंदोलनकारियों की प्रतिमा भी यहाँ पर लगेगी। तो राजस्थान का चूना और Bihar की सुर्खी मिलाकर पुराने जेल की जो है वो तस्वीर बदल दी गई है। धरती आबा भगवान बिरसा मुंडा ने जिस कारागार में आखिरी सांस ली उस स्थल को संरक्षित करने का काम जो है वो तेजी से चल रहा है, जो है सर्कुलर रोड स्थित बिरसा मुंडा कारागार। तो दूसरे पन्ने की खबर, वहीं बेटे ने मोबाइल पर कहा माँ मुझे बचा लो नहीं तो ये लोग मुझे मार देंगे। सुबह जो है वो डैम से लाश बरामद की गई। रात में पुलिस को जानकारी दी गई थी, पर सुबह पुलिस ने जो है वो एक बुरी खबर दी उस परिवार को। नामकुम बस्ती के विष्णु श्रीवास्तव उर्फ बॉबी 25 वर्षीय, जिनके अपराधियों ने बीती रात हत्या कर दी। इस मामले में पुलिस सिरखा टोली के उराव कॉलोनी के अनूप कश्यप को हिरासत में लेकर जो है वो पूछताछ कर रही है। मृतक का नाम विष्णु है। विष्णु की मां ने बताया कि हमने पुलिस को इन्फॉर्म किया था कि बेटे ने मोबाइल पर कहा कि माँ मुझे बचा लो नहीं तो ये लोग मुझे मार देंगे, लेकिन सुबह जो है वो डैम से लाश बरामद की गई। वहीं ठीक उसके बगल में दूसरे पन्ने पर ही पिठौरिया घाटी में शादी का प्रस्ताव ठुकराने पर युवती को मारा चाकू। तो दोनों पहले से परिचित थे, युवक और युवती। प्रेम प्रसंग का मामला, युवती रांची में रहकर ही पढ़ाई कर रही थी। शादी का प्रस्ताव ठुकराया तो युवक ने युवती के गले पर जो है वो चाकू से वार कर दिया, जिसमें युवती बुरी तरह से जख्मी हो गई। वहां पे मौजूद लोगों ने युवक को पकड़ लिया, उससे पूछताछ करनी शुरू कर दी, बाद में उसे पुलिस के हवाले कर दिया। पुलिस ने लड़की के परिजनों को भी और युवक के परिजनों को भी बुलाकर पूछताछ की। युवती के गले पर जो है वो हल्की चोट आई है, लेकिन युवती खतरे से बाहर बताई जा रही है। दूसरे पन्ने की खबर, तीसरे पन्ने का रुख करेंगे। तीसरे पन्ने पर दैनिक भास्कर में छह तरह की चौदह सौ किलोमीटर नालियां बना दी, उथली गहरी तो कहीं छोटी बड़ी आपस में जुड़ती कैसे, नतीजा नहीं बन सका ड्रेनेज सिस्टम। तो ड्रेनेज सिस्टम नगर निगम की लापरवाही को दर्शाती छह तस्वीरें दैनिक भास्कर में अलग अलग।
पाँच सौ सत्तावन किलोमीटर की नालियाँ कवर्ड, आठ सौ चौरासी चौवालीस किलोमीटर नालियाँ खुली, दो सौ अड़तालीस किलोमीटर की नालियाँ कच्ची, एक हज़ार एक सौ तिरपन किलोमीटर नालियाँ पक्की, छः सौ चौवालीस किलोमीटर नालियाँ बड़ी, सात सौ सत्तावन किलोमीटर नालियाँ जो हैं वो छोटी। तो छह अलग अलग तस्वीरें जो इंजीनियरों की कलाकारी को दर्शाता है। कई तरह की नालियाँ बना दी लेकिन सब बेकार, कोई किसी काम की नहीं, ड्रेनेज सिस्टम जो है वो नहीं हो पा रहा है। तो नगर निगम ने शहर के तिरपन वार्डों में नालियों का सर्वे कराया तो चौंकाने वाली तस्वीर जो है वो सामने आई। तो ये खबर दैनिक भास्कर की। अब हम प्रभात खबर का रुख करेंगे। प्रभात खबर में सिलाई मशीन पर सपने बुन रही महिलाएँ और अगरबत्ती की खुशबू से संवर रही जिंदगी, दो अलग अलग खबरों के साथ विकास की गाथा जो है वो लिखी गई है प्रभात खबर के पहले पन्ने पर। उग्रवाद प्रभावित पलामू और गुमला जिले में विकास के साथ कदम ताल कर रही है आधी आबादी। सिलाई मशीन पर सपने बुन रही हैं महिलाएँ एक तरफ, वहीं दूसरी तरफ अगरबत्ती की खुशबू से जो है वो संवर रही है जिंदगी। अनिश्चितता से हुनर की ओर, गरीबी से सशक्तिकरण की ओर व बेरोजगारी से उद्यमिता की ओर, यह कहानी है मेदिनीनगर की स्वावलंबी महिलाओं की। कभी पलामू के अधिसंख्य इलाकों में जो है वो गोलियों की आवाज़ गूंजा करती थी, आज वहाँ की तस्वीर जो है वो बदल गई है। आज वहाँ की महिलाएँ जो हैं वो रोजगार से जुड़ जुड़ रही हैं और सिलाई मशीन के जरिए अपने सपनों को बुन रही हैं। वहीं दूसरी तरफ नक्सली का डर और गरीबी जीने नहीं दे रही थी, लेकिन वक्त बदला और लोगों की इसी बदलाव का इंतजार था। इसी बदलाव की कहानी बयां कर रही है पालकोट के कोलेंग गांव की महिलाओं की, जो अगरबत्ती बना रही है और उस अगरबत्ती की खुशबू ने उनकी जिंदगी जो है वो संवार दी है। वहीं ठीक उसके नीचे कुणाल आजमानी बनेंगे चैम्बर अध्यक्ष। कुणाल आजमानी 18 सदस्यों की जीत के साथ Kunal Azmani Jharkhand chamber of commerce के नए अध्यक्ष जो हैं वो बन गए हैं। वहीं किशोर मंत्री की तरफ से तीन लोगों ने जीत हासिल की है। ठीक उसके बगल में भू राजस्व सचिव के के सोन ने लिखा डीसी को पत्र, ट्रेनिंग अवधि में कर्मी नहीं जा सकते हड़ताल पर, इसलिए उनसे काम लें। राजस्व निबंधन एवं भूमि सुधार विभाग के सचिव के के सोन ने कहा है कि राज्य में कार्यरत 645 राजस्व उप निरीक्षक अभी ट्रेनिंग अवधि में हैं, इस कारण वे दो साल तक हड़ताल पर नहीं जा सकते, यानी उनका हड़ताल पर जाना गलत है। सचिव ने सभी जिले के उपायुक्त को पत्र लिखा है और उन्हें अवगत कराया है, उन्हें निर्देश दिया है कि आप अपने स्तर से कार्रवाई करते हुए सभी अंचलों में नवनियुक्त अंचल उप निरीक्षकों से जो है वो कार्य कराएं।
तो ये पहले पन्ने की खबर प्रभात खबर में। वहीं हेमंत ने सीएम को भेजा नोटिस, भाजपा बोली ये सभी कुछ हास्यास्पद है, हम जेएमएम का पर्दाफाश कर देंगे। हेमंत सोरेन ने जो है वो रघुबर दास पर पलटवार किया है। वहीं रघुबर दास का कहना है कि हम बहुत जल्द हेमंत सोरेन को जो है वो जमीन मामले में बेनकाब कर देंगे। हेमंत सोरेन ने कहा है कि 500 करोड़ की संपत्ति अर्जित करने का आरोप जो है वो बेबुनियाद है। और वहीं भाजपा ने कहा है कि हेमंत बताएं अपनी प्रॉपर्टी का मार्केट वैल्यू क्या है, ये भाजपा ने कहा है। तो आरोप प्रत्यारोप का दौर जो है वो लगातार जारी है एक दूसरे पर, खास करके भाजपा और जेएमएम के बीच जो है वो आरोप प्रत्यारोप का दौर लगातार जारी है। वहीं दूसरे पन्ने पर चैम्बर चुनाव की ही खबर है, डिटेल में छापी गई है। टीम कुणाल 21 में से 18 सीट पर टीम कुणाल की, कुणाल आजमानी की टीम ने जो है वो जीत हासिल की है। वहीं तीन सीटों पर जो है वो किशोर मंत्री की टीम को मिला है। दोपहर 12 बजे से शाम 5 बजे तक जमकर जो है वो वोट पड़े, जिसमें कुणाल आजमानी की टीम को जो है वो जीत मिली 18 सदस्यों के साथ। वहीं किशोर मंत्री की तरफ से तीन लोगों को वोट पड़े। वहीं तीसरे पन्ने पर बुर्का में आई बेस्ट ग्रेजुएट निशत को नहीं मिली डिग्री और उन्हें बेरंग वापस लौटना पड़ा। जैसा कि मैंने बताया कि मारवाड़ी कॉलेज में दीक्षांत समारोह चल रहा था, गोल्ड मेडल देने के लिए निशत को स्टेज पर बुलाया गया, लेकिन उन्हें बुर, उन्होंने बुर्का पहन रखा था, जिस वजह से वो गोल्ड मेडल नहीं ले सकी। उन्होंने इनकार कर दिया गया, उन्होंने इनकार कर दिया। उन्हें यूनिफॉर्म पहनने के लिए कहा गया, लेकिन वो मंच से वापस उतर कर चली गई। दैनिक जागरण का रुख करेंगे। दैनिक जागरण में पहले पन्ने पर इमरान को सता रहा भारत से हार का डर, पाक प्रधानमंत्री बोले जंग हुई तो हार जाएगा पाकिस्तान। इस्लामाबाद एजेंसी से खबर है कि पाकिस्तान के प्रधानमंत्री इमरान खान ने कश्मीर को लेकर परमाणु युद्ध होने की आशंका एक बार फिर जताई है। हालांकि अब उन्हें हार का डर जो है वो कहीं ना कहीं सताने लगा है। अल जजीरा पाकिस्तानी टीवी चैनल है, अल जजीरा टीवी चैनल को रविवार को दिए एक इंटरव्यू में इमरान खान ने कहा है कि पाकिस्तान कभी भी परमाणु युद्ध शुरू नहीं करेगा। खुद को युद्ध विरोधी बताते हुए दावा किया कि जंग के नतीजे हमेशा जो है वो घातक ही रहे हैं। तो कहीं ना कहीं इमरान खान को यानी कि पाकिस्तान को जो है वो भारत से हार का डर जो है वो सता रहा है। वहीं पहले पन्ने पर हेमंत सोरेन ने रघुवर दास को भेजा कानूनी नोटिस। संपत्ति खड़ी करने के बयान पर झामुमो और भाजपा के बीच जो है वो आरोप प्रत्यारोप का दौर जारी है और इस खबर को लगभग सभी अखबारों ने पहले पन्ने पर जो है वो जगह दी है। हेमंत सोरेन ने रघुवर दास पर पलटवार किया है, उन्हें कानूनी नोटिस भेजा है। वहीं दूसरी तरफ इसका जवाब देते हुए भाजपा ने कहा है कि बहुत जल्द हेमंत सोरेन को यानी कि जेएमएम को बेनकाब किया जाएगा। भाजपा ने कहा कि 10 लीगल नोटिस भेजेंगे हेमंत को इसके बदले में, ये कहा है प्रतुल शाहदेव ने।
वहीं ठीक उसके नीचे फॉर्च्यूनर से जा रहे झामुमो नेता को उग्रवादियों ने गोलियों से भुना। रामगढ़ के उरीमारी में बाइक सवार अपराधियों ने दिन दहाड़े इस घटना को अंजाम दिया है। उग्रवादी संगठन जेजेएमपी ने बयान जारी कर हत्या की जिम्मेदारी भी जो है वो ले ली है। रामगढ़ में मजदूरी, मजदूर नेताओं पर हमले का दौर जो है वो जारी है। यहाँ रविवार को अपनी फॉर्च्यूनर गाड़ी से जा रहे झामुमो नेता गहन टुड्डू पर दिन दहाड़े ताबड़तोड़ गोलियाँ बरसाकर अपराधियों ने जो है वो उनकी हत्या कर दी है। वहीं पहले पन्ने पर कुणाल आजमानी चुने गए चैम्बर के नए अध्यक्ष। 18 सदस्यों 21 में से 18 सीटें जो हैं वो कुणाल आजमानी की तरफ आई हैं और तीन सीटें जो हैं वो किशोर मंत्री की तरफ। दूसरे पन्ने पर भी यही खबर है, टीम कुणाल के 18 उम्मीदवार जीते। डिटेल से इस खबर को छापी गई है कि किस उम्मीदवार को कितना वोट मिला है, क्या-क्या मुद्दे थे जो हावी हुए हैं। राज्य में जीएसटी का सरलीकरण, राज्य के गिरते उद्योग को मजबूती देना, सरकार के साथ बेहतर सामंजस्य स्थापित करना, चैम्बर को राष्ट्रीय स्तर पर पहचान दिलाना, व्यापारियों को लाइसेंस राज से मुक्ति दिलाना, तो ये सब वादा किया था कुणाल आजमानी ने। अब देखना होगा कि वो व्यवसायियों के लिए कितना काम करते हैं और कितने वादे जो हैं वो पूरे करते हैं। वहीं धर्मांतरण करने वाले आदिवासियों से छीना जाएगा जनजाति का दर्जा। तो जनजातीय सुरक्षा मंच ने सीएम आवास का घेराव किया। मुख्यमंत्री रघुवर दास से मांग की कि ऐसे लोगों को अल्पसंख्यक जाति की श्रेणी में डालें। तो जितने लोगों ने धर्म परिवर्तन किया है आदिवासियों ने, उनसे जो है वो जनजातीय का दर्जा जो है वो अब छीन लिया जाएगा। जनजातीय सुरक्षा मंच ने सीएम आवास का घेराव करते हुए मुख्यमंत्री से ये मांग की है कि ऐसे लोगों को अल्पसंख्यक जाति की श्रेणी में आप डालें। तीसरे पन्ने का रुख करेंगे। तीसरे पन्ने पर हटिया डैम में सिर्फ 177 दिन का ही बचा पानी, 4 लाख लोगों पर मंडरा रहा संकट, मार्च से पहले शुरू हो जाएगी राशनिंग, हर दिन 8 मिलियन गैलन पानी की सप्लाई। तो झारखंड जो है वो पानी की किल्लत से लगातार जूझ रहा है। मॉनसून ने दस्तक दिया, लेकिन जितना लोगों ने सोचा था उससे बारिश, उतनी बारिश जो है वो नहीं हो सकी, जिस वजह से पानी की जो समस्या है वो लगातार झारखंड में, खासकर रांची में जो है वो बनी हुई है। तो ये थी दैनिक जागरण की बात। हिंदुस्तान का रुख करेंगे। हिंदुस्तान में पहले पन्ने पर इमरान ने माना भारत से जंग नहीं जीत सकते। तो इमरान खान ने अल जजीरा पाकिस्तानी टीवी चैनल को एक इंटरव्यू में कहा है कि वो नहीं चाहते कि पाकिस्तान और भारत के बीच किसी भी तरह का युद्ध हो। पाकिस्तान परमाणु युद्ध से बचना चाहता है, क्योंकि युद्ध हमेशा घातक होता है और कहीं ना कहीं ये डर भी सता रहा है इमरान खान को और उन्हें उनकी भारत से जो है वो कभी जीत नहीं सकते। तो पाक प्रधानमंत्री ने परमाणु युद्ध की धमकी दी, बोले गंभीर परिणाम हो सकते हैं लेकिन युद्ध से बचना चाहिए और कहीं ना कहीं उन्हें डर भी सता रहा है।
वहीं कुणाल आजमानी चैम्बर के नए अध्यक्ष बने, इस खबर को भी लगभग सभी अखबारों ने पहले पन्ने पर ही जगह दी है। उसके ठीक बगल में मैट्रिक में अतिरिक्त विषय के नंबर नहीं जुटेंगे, मैट्रिक में अतिरिक्त विषयों के अंक इस बार से नहीं जुट पाएंगे। छठे विषय के रूप में परीक्षा देने पर उस विषय का अंक मुख्य पांच विषयों के अंक के साथ नहीं जुड़ेगा। झारखंड एकेडमिक काउंसिल यानी जैक इसका प्रारूप बनाने में जुट गया है। इस बदलाव के बाद बेस्ट फाइव का सिद्धांत जो है वो समाप्त हो जाएगा। पहले पन्ने की खबर। वहीं रांची टोरी रूट पर पहली बार दौड़ी एक्सप्रेस ट्रेन। रांची टोरी रूट पर रविवार को पहली बार एक्सप्रेस ट्रेन ट्रेन दौड़ी। डाल्टनगंज स्टेशन से रविवार को इस ट्रेन को हरी झंडी दिखाई गई। इस ट्रेन के शुरू हो जाने के बाद लोहरदगा, लातेहार और पलामू जाने वाले लोगों को जो है वो अब सुविधा मिलेगी। तो ये सभी पहले पन्ने की खबर। दूसरे पन्ने का रुख करेंगे, देखेंगे हिंदुस्तान में दूसरे पन्ने पर क्या कुछ खास है। दूसरे पन्ने पर जल जंगल जमीन लूटने वाले बहा रहे घड़ियालू आंसी आंसू, ये कहा है मुख्यमंत्री रघुवर दास ने। मुख्यमंत्री रघुवर दास ने जो है वो जल जंगल जमीन लूटने वाले आज सबसे ज़्यादा घड़ियाली आंसू बहा रहे हैं। झामुमो ने सबसे ज़्यादा सीएनटी और एसपीटी एक्ट का उल्लंघन किया है। विरोधियों के गलत किए कामों को जनता के सामने उजागर करना है। मुख्यमंत्री भाजपा के प्रवक्ताओं की कार्यशाला में उन्होंने ये बात कही है कि बहुत जल्द जो है वो जेएमएम का पर्दा फाश करेंगे। वहीं झामुमो और भाजपा में तनातनी लगातार बढ़ रही है। इस खबर को भी सभी अखबारों ने अलग अलग हेडलाइन और अलग अलग तरीकों से छापा है कि हेमंत सोरेन ने जो है वो लीगल नोटिस भेजा है रघुबर दास को, जिसके जवाब में भाजपा ने कहा है कि हेमंत सोरेन का पर्दा जो है वो बहुत जल्द फाश किया जाएगा और इसके बदले उन्हें दस लीगल नोटिस जो है वो भेजा जाएगा, ये प्रतुल शाहदेव ने कहा है। तो हेमंत अपनी प्रॉपर्टी का हिसाब दे, ये भी कह रही है लगातार भाजपा। और वहीं मरांडी आज से संग्रह करेंगे अन्न और धन। बाबूलाल मरांडी सोमवार को प्रदेश से अन्न धन संग्रह कर जनादेश समागम का आयोजन करेंगे। समागम से ही बाबूलाल मरांडी जो है वो बिगुल फूकेंगे। झाविमो जनादेश समागम के आयोजन को लेकर अपनी रणनीति बनाने में जो है वो जुट गई है। दूसरे पन्ने की खबर। वहीं तीसरे पन्ने पर सदर में अगले सप्ताह से मुफ्त घुटना प्रत्यारोपण। तो राजधानी के मरीजों के लिए एक अच्छी खबर है, विशेषकर हड्डी रोग के मरीजों के लिए रांची के सदर अस्पताल में अगले सप्ताह से घुटना प्रत्यारोपण की सुविधा जो है वो मरीजों को निःशुल्क मिलेगी। तो सामान्य मरीजों को मुफ्त सुविधा जो है वो मिलेगी। तेईस सितंबर से पूर्व हर साल में शुरू होगी यह सुविधा। तो तीसरे पन्ने की खबर हिंदुस्तान में। तो फिलहाल इस सुर्खियों में इतना ही। खबरों पर अपनी अपडेट और नजर बनाए रखने के लिए सन्मार्ग लाइव सब्सक्राइब करना ना भूलें। नमस्कार।